आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है with a neat label diagram explain the construction and working of a compound microscope. तो ठीक है, हम लोग पहले एक काम करते हैं, इसका diagram बना लेते हैं, ठीक है, उसी के बाद इसको समझना हमारे लिए और आसान हो जाएगा। तो इसका diagram बनाते हैं। तो ये है हमारे पास कंपाउंड microscope का पूरा diagram, ठीक है। पहले कंस्ट्रक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। तो कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन तो बहुत सिंपल सा है कि मुझे इसके लिए दो LENSES चाहिए होते हैं, ठीक है। कौन से LENSES? कन्वेक्स लेंस चाहिए होते हैं हमें, दोनों के दोनों। और इन दोनों LENSES में से एक का साइज, एक का अपर्चर जो है, अपर्चर एक का थोड़ा छोटा होता है, ठीक है, और जिसका छोटा है हम उसको ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं यहाँ पे। तो ओबीजे मतलब, अ, objective lens, aperture of objective lens जो है ये लेस देन होता है किससे, अपर्चर ऑफ आई पीस से, ठीक है, आई पीस। तो बस ये कंडीशन फुलफिल करते हुए मुझे दो LENSES चाहिए और उनको मैं इस अरेंजमेंट में एक के आगे एक लगा दूँगा। तो ये क्या बन जाएगा मेरा, ये बन जाएगा कंपाउंड microscope. अब इस कंपाउंड microscope की वर्किंग क्या होती है वो समझने की कोशिश करते हैं। तो कंसीडर करो मेरे पास एक ऑब्जेक्ट रखा है यहाँ पे, पी क्यू ऑब्जेक्ट, ठीक है। microscope है, नाम से समझ में आ रहा है microscope का काम क्या होता है, मैग्निफिकेशन करके देना, ठीक है। मतलब कोई भी चीज जो हमें मैग्निफिकेशन करके दे वो microscope की तरह काम करती है। तो कंपाउंड microscope थोड़ा सा कंपाउंड होगा, एक होता है सिंपल microscope, उसमें सिर्फ एक लेंस लगी होती है, पर ये कंपाउंड है, इसमें दो LENSES लगी हुई हैं, ठीक है। अब मान लो पहले वाले में हम लोगों ने यहाँ कहीं ऑब्जेक्ट को रखा, हम ऑब्जेक्ट को इस तरीके से सेट करते हैं कि ये between F O and two F O के बीच में आए। एफ ओ मतलब focal length focus of this first objective lens, ठीक है, जो साइज में छोटा रखा जाता है, और टू एफ मतलब यहाँ कहीं इसका टू एफ होगा, ठीक है। इनके बीच में रखते हैं। क्यों रखते हैं? क्योंकि मुझे पता है जब मैं ऐसा केस करता हूँ तो मुझे एक रियल इमेज देखने को मिलती है जो मैग्नीफाइड होती है, ठीक है, एक रियल इमेज जो मैग्नीफाइड होती है। तो वही हो रहा है, देखो इसका इमेज यहाँ बन रही है, ये रियल इमेज है और ये मैग्नीफाइड है, ठीक है। इस diagram में डायरेक्टली नहीं भी लग रहा होगा कि बड़ी है, बट ये इसके कंपैरिजन में बड़ी होती है थोड़ी सी, ठीक है। तो हमें थोड़ी सी मैग्नीफिकेशन जो है मिल गई, ठीक है, रियल प्लस मैग्नीफाइड, ठीक है। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे इमेज बन गई, पर इस इमेज को एज एन ऑब्जेक्ट ट्रीट करो दूसरी लेंस के लिए। दूसरी लेंस के हम लोग इस चीज का ध्यान रखते हैं कि ये इमेज कहाँ बने, ये इमेज बने इस सेकंड लेंस के ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में, ठीक है। क्योंकि अब मुझे पता है ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस के बीच में भी मुझे एक इमेज मिलती है जो कि होती वर्चुअल है लेकिन मैग्नीफाइड होती है, ठीक है।
वर्चुअल एंड मैग्नीफाइड। तो यहाँ पे इस चीज़ ने देख सकते हो एक और इमेज फॉर्मेशन की, और ये फाइनल इमेज यहाँ कहीं बन रही है। नॉर्मल इमेज के कंपैरिजन में फाइनल इमेज काफ़ी बड़ी हो चुकी है, ठीक है। और यही काम हमारा कंपाउंड microscope हमें करके देता है। अब मान के चलो पहले वाले ने वन सेंटीमीटर की इमेज को फोर टाइम्स मैग्नीफाई किया, ठीक है। तो ये जो इमेज है अब ये फोर टाइम्स मैग्नीफाई हो गई होगी। और जब इस वाले के पास ये फोर सेंटीमीटर आया तो ये कितना मैग्नीफिकेशन दे रहा है, मान लो ये टू टाइम्स का मैग्नीफिकेशन और दे रहा है, तो ये फोर सेंटीमीटर की इमेज का कितना बना देगा, एट सेंटीमीटर। तो टोटल मैग्नीफिकेशन कितना मिला, वन सेंटीमीटर से एट सेंटीमीटर, यानी कि इसका मैग्नीफिकेशन था फोर, इसका मैग्नीफिकेशन था टू, तो टोटल मैग्नीफिकेशन कितना आ गया, एट। मैंने ये एग्जाम्पल दिया है, इसका डायरेक्ट फार्मूला होता है कि नेट मैग्नीफिकेशन होता है magnification produced by objective lens into magnification produced by eyepiece, इनको मल्टीप्लाई कर दो। और इसकी पूरी डेरिवेशन होती है जो अभी हम नहीं करेंगे, हम लोगों को सिर्फ वर्किंग समझनी थी और कंस्ट्रक्शन देखना था। तो आई होप अभी क्वेश्चन सबको क्लियर हो गया होगा और इसकी वर्किंग भी समझ आ गई होगी कि काम कैसे करता है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।